किसान साथियों welcome to Irfanul nursery. आज मैं आपको दिखा, दिखाने जा रहा हूँ Thai all time jackfruit का पौधा। हमारा मदर प्लांट है जो, उसमें अभी फ्रूटिंग आया है तो इसीलिए वीडियो बना रहे हैं हम। तो किसान साथियों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि jack fruit सिर्फ साल में एक ही बार फ्रूट प्रोडक्शन देने के लिए सक्षम है, लेकिन आज आपका ये बिलीफ को हम बदलने वाले हैं, क्योंकि जो पौधा हम दिखाने जा रहे हैं इसमें एक तरफ छोटा फल, एक तरफ बड़ा फल और दूसरी तरफ फ्लोरिंग भी आपको दिखने को मिलेगा। तो किसान साथियों, ये जो फ्रूट आप देख रहे हैं ये Thai all time jackfruit का आ, पौधा है और अभी नवंबर का महीना चल रहा है। नवंबर महीने का आज 10 तारीख है और आज के टाइम पे इसमें फ्रूटिंग आया है। तो जैसे कि सब लोग, आप सब लोग जानते हैं कि jack fruit साल में सिर्फ एक ही बार फ्रूट प्रोडक्शन देने के लिए सक्षम है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो थाई वैरायटी का नया पौधा लॉन्च हुआ है उसमें 12 महीना कॉन्टिन्यूसली फ्रूटिंग दे, देता है ये वैरायटी। तो इसी वैरायटी के बारे में हम डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा। आप देख सकते हैं ये जो फल है ये इसको मैच्योर होने में अभी भी तीन से चार महीने का वक्त इसको लग सकता है। और दूसरी तरफ इसके बिसाइड में ये जो ये जो फ्रूट है ये अभी अनमैच्योर है, ये फ्लावर इसको अभी कन्वर्ट होना है फ्रूट में। तो फ्रूट में कन्वर्ट होने तक इसको पंद्रह दिन में वक्त लगेगा फ्रूट फ्लावर से फ्रूट में कन्वर्ट होने तक, ठीक है। तो ये इस बात का प्रूव है कि ये जो वैरायटी है वो पूरा महीना, पूरा साल भर फ्रूट प्रोडक्शन देने के लिए सक्षम है, क्योंकि एक तरफ छोटा फल और एक तरफ फ्लावर, ठीक है। तो इसको देख के आप समझ ही चुके होंगे कि ये वैरायटी में कितना दम है। तो किसान साथियों, मैं आपको यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप इसका प्लांटेशन करते हैं तो जब सीज़न रहेगा तब आप उसमें से अच्छा इनकम तो ले ही सकेंगे, लेकिन जब ऑफ सीज़न होगा, जब किसी के पास फ्रूट नहीं होगा, तब अगर आपके पास फ्रूट होता है तो बहुत अच्छा प्राइस के साथ उसको मार्केट में आप सेल कर सकते हो और मार्केट में इसका डिमांड भी बहुत ज़्यादा है। इसको कच्चे में भी आप खा सकते हो और जब मैच्योर मतलब पका हुआ फल, उसको खाने का टेस्ट बहुत अलग ही और अलग ही है। तो किसान साथियों, एक दूसरा पेड़ आपको दिखा रहा हूँ। ये हमारा मदर प्लांट है, इनमें से हम नया प्लांट तैयार करते हैं इसका ब्रांचेस कटिंग करके। आप देख सकते हैं ये फ्लावर है और ये अभी फ्रूट में अभी अभी कन्वर्ट हुआ है। और तो किसान साथियों, अगर आप इसका प्लांटेशन करते हैं एक एकड़ ज़मीन में लगभग अगर पंद्रह बाई पंद्रह में अगर आप अपने प्लांटेशन करते हो तो एक एकड़ ज़मीन में लगभग 400 प्लांट आप प्लांटेशन कर पाओगे। और एक हर साल लगभग बारह से पंद्रह लाख रुपए कमा सकते हो। लेकिन पहले साल में आपको फ्रूट नहीं लेना है, अगले साल से आप फ्रूट प्रोडक्शन ले सकते हो। पहले साल में आपको पाँच से छः लाख रुपए आसानी से मिल जाएगा, लेकिन जब इसका उम्र चार से पाँच साल हो जाएगा तब पंद्रह सोलह लाख रुपए भी, भी आ जाएगा आपकी अकाउंट पर। तो किसान साथियों, अगर आप इसका प्लांटेशन एक बार कर देते हो तो 20-25 सालों के लिए आपको चिंता करने वाली कोई बात नहीं है, आपको अर्निंग इसमें से आती रहेगी। तो अगर आप किसी किसी भी सब्जी की खेती करते हो तो हर तीन महीने छः महीने में आपको कटिंग करना पड़ता है, उसके बाद दोबारा से सब कुछ नया करके शुरू करना पड़ता है। लेकिन अगर आप इसका एक बार प्लांटेशन कर देते हो तो 20-25 सालों के लिए आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। तो किसान साथियों, उम्मीद है वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।